हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं परवल की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। परवल की ये सब्ज़ी खाने में इतनी टेस्टी होती है कि अगर एक बार आपने इसको बनाकर खा लिया तो बार बार आप इसी तरीके से इस सब्ज़ी को बनाकर खाएंगे। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है 250 ग्राम परवल। तो मैंने यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश परवल का यूज़ किया है और इनको एक से दो बार पानी से अच्छे से धुल लिया है। अब हम इसके ऊपर और नीचे वाले हिस्से को चाकू की सहायता से कट कर देंगे। अब हम चाकू की सहायता से इसके ऊपर वाली परत को इस तरीके से हटा देंगे। इस प्रोसेस को करने से दो फायदे होंगे। एक तो परवल हमारे बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे, यानी ये बहुत ही जल्दी पक जाएंगे। दूसरा, परवल का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा। अब हम इसके इस तरीके से गोल पीस कट कर लेंगे। हम इसके थोड़े से चौड़े पीस कट करेंगे। आप चाहे तो इनको किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। अब हमें यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि अगर इनके अंदर वाले बीज थोड़े से टाइट हैं तो हम इनको इस तरीके से निकाल लेंगे और सॉफ्ट वाले बीज को हम इसके अंदर ही रहने देंगे। तो ये देखिए, मैंने परवल को कट कर लिया है और इनके टाइट बीज को अलग हटा के रख लिया है और इनको फिर से मैंने एक बार पानी से धुल लिया है। हम इन टाइट बीज को फेंकेंगे नहीं, हम इनका यूज़ सब्जी बनाने में ही करेंगे। अब हम एक मिक्सी जार में एक बड़ा साइज का प्याज लेंगे जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। साथ ही हम लेंगे 9 से 10 लहसुन की कलियाँ, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 से 3 हरी मिर्च। अब परवल के जो हमने टाइट बीज निकाल के रखे हैं वो भी इसमें हम ऐड करेंगे। अब हम इन सभी चीज़ों को बारीक पीस लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में एक बड़ी चम्मच ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें परवल को ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए परवल को फ्राई करेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच से थोड़ा कम हल्दी पाउडर और हल्दी को भी हम इनमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी को डालने से परवल का कलर ग्रीन ही रहेगा। तो मीडियम फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए इनको 5 से 6 मिनट तक फ्राई करेंगे। तो लगभग 5 से 6 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि परवल का कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ और ये देखने में हरे ही लग रहे हैं। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में 2 बड़ी चम्मच ऑयल लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल का यूज़ किया है। सरसों के तेल में सब्जी बनाने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ऑयल हमारा जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा। साथ ही हम इसमें डालेंगे 2 चुटकी हींग और दोनों चीज़ों को हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट इसमें ऐड करेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। ध्यान रखिएगा, प्याज को हमें कच्चा नहीं रखना है। तो प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर।
आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है, बस इसको डालने से सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएं। अब हम धीमी आंच पर मसालों को अच्छे से भून लेंगे। मसालों को हम तब तक भूनेंगे जब तक ये अच्छे से ऑयल ना छोड़ दें। तो कुछ ही देर में हम देखेंगे कि मसालों ने भी अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन छोटे चम्मच घर वाली मलाई। मलाई को हम थोड़ा सा फेंट कर डालेंगे। इसको डालने से सब्जी का टेस्ट चार गुना बढ़ जाता है। तो हम मलाई को भी धीमी आंच पर एक मिनट तक पका लेंगे। हम इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे। अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा साइज़ का टमाटर, जिसको मैंने मिक्सी की सहायता से पीस लिया है, और टमाटर को भी हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम टमाटर को भी तब तक पकाएंगे जब तक कि अच्छे से ऑयल ना छोड़ दे। तो लगातार चलाते हुए हम टमाटर को भी अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए टमाटर ने भी अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इस पर ऐड करेंगे अपने फ्राई किए हुए परवल और इनको हम मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इनको दो मिनट तक लगातार चलाते हुए खुला पकाएंगे। दो मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधा ग्लास पानी और सब्जी को हम एक बार फिर से चला लेंगे। अब हम सब्जी को कवर करके लो मीडियम फ्लेम पर दस से पंद्रह मिनट तक पकने देंगे। बीच बीच में हम इनको एक से दो बार चला देंगे ताकि सब्जी हमारी तली में जले ना। तो लगभग दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हम सब्जी को चेक करेंगे। तो जब परवल हमारे अच्छे से पक जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच से थोड़ा कम आमचूर पाउडर और इसको हम अच्छे से इसमें मिला लेंगे। अगर हम आमचूर पाउडर को मसालों के साथ ही मिला देते तो सब्जी हमारी पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लेती। अब हम इसको धीमी आंच पर दो मिनट तक लगातार चलाते हुए खुला पकाएंगे। इस प्रोसेस को करने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो दो मिनट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। तो ये लीजिए हमारी सब्जी बनकर तैयार है। तो अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसको रोटी, पराठा, पूड़ी किसी के साथ सर्व करिए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।